आज मैं आपको 10 ऐसे सुपर फूड बताने वाली हूं जो आप अपने बच्चे के वजन बढ़ाने में काफी हेल्प कर सकते हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो जो फर्स्ट नंबर पे मैंने रखा है वो है ब्रेस्ट फीडिंग या फार्मूला मिल्क, क्योंकि अगर आप सिक्स मंथ के बाद बच्चे को ब्रेस्ट फीडिंग कराते हैं, लगभग एक साल तक आपको कराना चाहिए। वैसे तो अगर मिल्क सप्लाई इतना अच्छा नहीं आ रहा है तब बात अलग है, लेकिन आप एक साल तक बच्चे को करा सकते हैं ब्रेस्ट फीडिंग। और ब्रेस्ट फीडिंग से क्या फायदा है कि हम जो खाते हैं वही बच्चे के पेट में ऑटोमेटिकली पहुंच जाता है। तो बच्चे को अगर आप बच्चे की डाइट उतना अच्छा नहीं रख पा रहे हैं या फिर बच्चे उतने इंटरेस्ट से नहीं खा रहे हैं, तब भी आप बच्चे का वजन बढ़ने लगता है काफी अच्छे से। और फार्मूला मिल्क में क्या है कि जैसे ब्रेस्ट फीडिंग इतना अच्छा नहीं मिल रहा है बच्चे को या फिर आपका मिल्क सप्लाई इतना अच्छा नहीं आ रहा है, तब अगर आप ब्रेस्ट जैसे आप फार्मूला मिल्क देते हैं तो फार्मूला मिल्क को आप अगर बहुत अच्छे से प्रिपेयर करते हैं, जितना उस पर लिखा है कि आपको इतने स्कूप डालने चाहिए और आप उतने ही स्कूप डाल रहे हैं, तब भी बच्चे का वजन बहुत अच्छे से बढ़ता है। ब्रेस्ट फीडिंग में जो आप खाते हैं वही बच्चे के पेट में जाता है। तो आप भी हेल्दी डाइट रखिए ताकि बच्चे को जो वजन बढ़े वो काफ़ी अच्छे से बढ़े, काफ़ी ज़्यादा बढ़े और जो मिल्क का जो प्रोडक्शन है वो अच्छा आए और दूसरा जो मिल्क की क्वालिटी है वो भी काफ़ी अच्छी हो। पहले जो मैंने वीडियो डाले थे वो डाला था मैंने गोंद के लड्डू, गोंद की मिठाई। अगर आप ये सारे आइटम भी खाते हैं, साथ में ब्रेस्ट फीडिंग करा रहे हैं, साथ में ये चीज़ें भी खा रहे हैं, तो मिल्क की क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव होती है। उससे बच्चे का ब्रेन डेवलपमेंट अच्छा होता है, बच्चे का वजन बढ़ता है, बहुत सारे फायदे होते हैं और आपको भी बहुत सारे फायदे होते हैं। तो उन वीडियो को भी जरूर आप वॉच करिए।
इन टेन
फूड में मैंने सेकंड नंबर पर रखा है बनाना। तो बनाना से आपको पता है वजन बढ़ता है और बच्चों को अगर हम खिलाते हैं, बच्चों का क्या है जरा सा हम बनाना खिलाते हैं और थोड़ी देर वेट करते हैं तो वो अपने आप ऐसे करने लगते हैं। आप भी ये नोटिस करना, मेरे साथ तो यही होता था। मैं बनाना जैसे पकड़े हुई हूँ और खिला रही हूँ, थोड़ा देर मैंने वेट किया और मेरा बच्चा अपने आप ही ऐसे करने लगता था, उसको चाहिए था। और तो बच्चों को बनाना बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, बच्चे बहुत अच्छे से खाते हैं बनाना। या फिर हम Apple Puree देते हैं या फिर कोई भी फ्रूट प्यूरी देते हैं जिन्हें बच्चे बहुत इंटरेस्ट से खाते हैं। तो आप बनाना बच्चे को दे सकते हैं, आप प्यूरी फॉर्म में बच्चे को दे सकते हैं, आप मैश करके बच्चे को दे सकते हैं। और बनाने से बच्चे का पेट काफ़ी अच्छे से भरेगा और बनाना में प्रोटीन, विटामिन डी और कई सारे फायदे होते हैं, तो बच्चे का वजन बढ़ाने में ये काफी हेल्प करता है।
थर्ड नंबर
नंबर पे मैंने लिया है दालें। आप मूंग की दाल, अरहर की दाल या मिक्स दाल ये बच्चे को खिला सकते हैं। और जब आप दाल बनाएं तो उसमें हींग थोड़ा सा जरूर डालिए, क्योंकि बच्चों को गैस का प्रॉब्लम होता है, तो वो बच्चों को गैस का प्रॉब्लम नहीं रहेगा। अगर आप दाल दे रहे हैं तो दा, दाल में आप पालक दाल दे सकते हैं या आलू डाल के दाल दे सकते हैं, या फिर आप कोई ऐसा वेजिटेबल जिससे बच्चे को गैस का प्रॉब्लम ना रहे, या फिर बच्चे को कोई भी दिक्कत ना रहे, कोई रैशेज या फिर कुछ भी एलर्जी ना रहे, इस टाइप के कुछ वेजिटेबल्स भी उसमें डाल सकते हैं, जैसे आप कैरेट डाल सकते हैं, इस टाइप की चीज़ें आप डाल के बच्चे को दाल खिला सकते हैं। दाल से भी बच्चों को काफ़ी हेल्प मिलती है वजन बढ़ाने के लिए, तो दाल आप बच्चे को डेली खिलाइए। फोर्थ नंबर पे जो मैंने रखा है वो है बादाम। बादाम खिलाने से भी बच्चे का वजन बहुत तेजी से बढ़ता है, मैंने ये खुद नोटिस किया है। तो बादाम हम दो तीन तरीके से बच्चे को खिला सकते हैं। जैसे बच्चे को, जैसे आपने रात में बादाम भिगो दिया, उसको सुबह एक घिस के आप थोड़ा सा मिल्क के साथ स्पून में रख के आप बच्चे को खिला सकते हैं। और जो दूसरा तरीका है वो है सीरा बनाने का। आप सीरा बना के भी बच्चे को दूध के साथ, जैसे सीरा बनाया जाता है उसको भी दूध के साथ दे के और बच्चे को इस तरह से सीरा बना के खिला सकते हैं। तीसरा है ड्राई फ्रूट्स पाउडर। आप ड्राई फ्रूट्स का पाउडर आप दे सकते हैं, बच्चे को वजन बढ़ाने के लिए काफ़ी हेल्प करता है। या फिर आप बादाम बादाम जो है उनका जो पाउडर फॉर्म में आप प्रिपेयर कर लीजिए, उसको दूध में मिक्स करके या फिर कैसे भी मिक्स करके आप किसी भी चीज़ में मिक्स करके, या हल्का सा आपने थोड़ा सा स्पून में लिया और उसमें हल्का सा मिल्क मिलाया और वो आपने बच्चे को खिला दिया, उससे भी बच्चे का वजन तेजी से बढ़ता है। तो आप ये भी जरूर ट्राई करें।
फिफ्थ नंबर
मैंने रखा है एग। आप अगर नॉनवेज खाते हैं तो आप बच्चे को एग खिला सकते हैं, लेकिन आप एक बात ध्यान रखना कि बच्चे को जब भी आप सिक्स मंथ के बाद एग खिलाएं तो जो येलो पार्ट होता है वो बच्चे को आप दे सकते हैं, लेकिन व्हाइट पार्ट जो है वो बच्चे को ना दीजिए, क्योंकि उससे क्या है एलर्जी हो जाती है। तो एक साल के बाद आप व्हाइट पार्ट भी दे सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं एग नहीं खाती हूँ, मैं पहले खाती थी, अब मैं नहीं खाती हूँ, तो इसलिए मैं अपने बच्चे को भी एग नहीं देती हूँ अभी। तो पहले मैं देती थी तो उसको काफ़ी ज़्यादा पसंद था, लेकिन अगर आपका बच्चा एक साल से बड़ा है तो आप पूरा एग दे सकते हैं और डेली बच्चे को एक एग खिला सकते हैं, क्योंकि अभी विंटर्स भी आने वाले हैं तो इसमें बच्चे को कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी। लेकिन अगर आपका बच्चा एक साल से छोटा है तो आप जो येलो पार्ट है उसको ही मैश करके बच्चे को थोड़ा थोड़ा खिलाइए, वो, वो पाउडर फॉर्म में एक तरीके से लगेगा बच्चे को और बच्चे आराम से इसको खा लेते हैं। नंबर पे मैंने लिया है दूध रोटी। रोटी में बहुत अच्छी क्वांटिटी में कैलोरी होता है और जिससे बच्चे का वजन बढ़ने में काफी हेल्प करता है। तो आप क्या करिए, दूध रोटी जब प्रिपेयर कीजिए, जैसे आपने थोड़ा सा दूध गुनगुना किया, उसमें आधा रोटी छोटे छोटे से टुकड़े उसमें डाले और उसको लगभग पंद्रह से बीस मिनट के लिए ऐसे भिगो के रखा ताकि वो एक सॉफ्ट हो जाए, मतलब बहुत ही सॉफ्ट हो जाए, जो बच्चे को अगर बच्चा खाता है तो उसको चबाना ना पड़े, हल्का हल्का सा मतलब उसको दबाना पड़े। जिस क्योंकि छोटे छोटे जो बच्चे होते हैं एक साल से कम, उनके इतने दांत नहीं आए होते और वो ठीक से चबा नहीं पाते हैं, इस वजह से उसको इतना सॉफ्ट कर लेना है। उसके बाद हल्का सा उसको इस तरह से स्पून से ही आप मैश करिए और उस टुकड़ों को खिलाइए, बच्चे बहुत अच्छे से खाते हैं, बहुत आराम से खा लेते हैं। लेकिन आप एक बात जरूर याद रखना कि जब भी आप दूध रोटी बच्चे के लिए प्रिपेयर करें, उसमें गुड़ का यूज़ या फिर हनी का यूज़ या फिर शुगर का यूज़ आपको नहीं करना है, क्योंकि एक साल के बच्चे को ये सब चीज़ें नहीं दी जाती हैं जो बच्चे की हेल्थ पर काफ़ी इफेक्ट डालती है। इसलिए बच्चे को आप दूध रोटी दे सकते हैं, वजन बढ़ाने के लिए ये काफ़ी मतलब हेल्पफुल रहता है। मैंने भी ये सारी चीज़ें ट्राई की हैं।
नेक्स्ट जो
आइटम है वो है घी।
आप जब बच्चे के लिए दाल प्रिपेयर करें तो उसमें थोड़ा सा घी डाल दीजिए, या फिर आप बच्चे को खिचड़ी खिला रहे हैं उसमें थोड़ा सा घी डाल दीजिए। तो घी डाल के आप बच्चे का वजन बढ़ा सकते हैं। घी काफ़ी हेल्प करता है बच्चे का वजन बढ़ाने के लिए। जैसे हम भी घी वगैरह खाते हैं तो हमारा भी वजन बढ़ने लगता है, या रोटी ज़्यादा खाते हैं तब भी वजन बढ़ने लगता है। तो ऐसे आप बच्चे को घी दे सकते हैं, घी से बच्चे का वजन काफ़ी तेजी से बढ़ेगा। जो आइटम है वो है पोटैटो।
नेक्स्ट
आपको पता ही है पोटैटो हमारी जो हेल्थ है उसके लिए तो अच्छा होता ही है, लेकिन वजन बढ़ाने के लिए बहुत ज़्यादा फायदा करता है। तो जब हमें वजन घटाना होता है तो हम सबसे पहले क्या छोड़ते हैं, रोटी छोड़ते हैं, पोटैटो छोड़ते हैं, ये सारे आइटम छोड़ते हैं। तो जो आप छोड़ते हैं वही बच्चे को दीजिए, जिससे बच्चे का वजन तेजी से बढ़े। तो पोटैटो आप बच्चे को खिला सकते हैं, जैसे आपने मैश करके खिला दिया या फिर आपने दाल में डाल के खिला दिया, किसी भी तरीके से आप बच्चे को बॉयल जो पोटैटो आता है उसको खिला सकते हैं, इससे बच्चे का वजन बहुत जल्दी बढ़ता है।
नेक्स्ट जो है
वो है फ्रूट प्यूरी या फिर वेजिटेबल प्यूरी। जैसे आप स्वीट पोटैटो पंपकिन प्यूरी दे सकते हैं, इससे भी बच्चे का वजन बहुत तेजी से बढ़ता है। या फिर आप Apple Puree, कैरेट प्यूरी, या फिर आप कोई भी वेजिटेबल ले लीजिए या फिर फ्रूट ले लीजिए, जैसे आपने कैरेट ले लिया और पंपकिन ले लिया या फिर स्वीट पोटैटो लिया, तीनों को मिक्स करके एक प्यूरी फॉर्म में तैयार कर लिया, वो आप बच्चे को खिलाइए, इससे भी बच्चे का वजन तेजी से बढ़ता है। दूसरा आप क्या कर सकते हैं, अगर आपने ब्राउन राइस लिया है, आप ब्राउन राइस लीजिए, एप्पल लीजिए और थोड़ा सा बनाना ले लीजिए, इन तीनों को मिक्स करके आप एक प्यूरी फॉर्म तैयार कीजिए, वो बच्चों को खिलाइए, इससे भी बच्चे का वजन तेजी से बढ़ता है। तो कई सारे ऐसे फूड आइटम हैं जिनके मैंने ऑलरेडी वीडियोस डाल रखे हैं कि ये प्यूरी कैसे बनाए, वो प्यूरी कैसे बनाए, तो काफ़ी सारे प्यूरी के वीडियो मैंने बनाए हुए हैं, उन्हें आप देखिए, वो आप अपने बच्चे को दीजिए, उससे भी बच्चे का वजन बहुत तेजी से बढ़ता है। जो आइटम है वो है दही।
नेक्स्ट
दही से बच्चे का वजन बहुत तेजी से बढ़ता है, आप बच्चे को दही दे सकते हैं, लेकिन अभी विंटर्स का टाइम है तो दही आप अवॉइड कीजिए, दही अभी आप मत दीजिए, लेकिन जैसे ही विंटर्स खत्म होते हैं उस टाइम पे आप बच्चे को दही दीजिए। दही बच्चों को बहुत अच्छा लगता है, बच्चे तो जरा सा आप उसको देंगे और उठा उठा के पूरा खा लेते हैं, पूरा ऐसे पूरे मुंह में भी लगा लेते हैं। बच्चों को दही बहुत ज़्यादा पसंद होता है, तो आप खिचड़ी के साथ दही दे सकते हैं बच्चे को, ऐसे ही दही दे सकते हैं, नॉर्मल भी बच्चे खा लेते हैं। लेकिन एक बात याद रखना कि जब भी आप दही दें तो थोड़ा सा आप चेक कर लीजिए कि कहीं ज़्यादा खट्टा तो नहीं है, क्योंकि जब ज़्यादा खट्टा होता है तो वो एसिडिक हो जाता है और बच्चों को पेट में एसिड बनने लगता है, इसलिए ज़्यादा खट्टा दही आप अवॉइड कीजिए, बच्चों को ना दें। एक नॉर्मल सा दही आप जैसे मार्केट से लाया हुआ ताज़ा ताज़ा दही दे सकते हैं या फिर घर में जमाया हुआ दही दे सकते हैं, इससे बच्चों को काफ़ी वजन बढ़ने में हेल्प होती है। एक बात और ध्यान रखना कि जो मैंने घी बताया है, आप घी बच्चे को दे सकते हैं दाल में डाल के, खिचड़ी में डाल के, लेकिन आप एक बात याद रखना कि जो घी है वो बाहर का मतलब मार्केट वाला नहीं होना चाहिए, वो घर में बनाया हुआ ही घी होना चाहिए जो आप बच्चों को दीजिए।
मेरे चैनल पे ऑलरेडी एक वीडियो घी से रिलेटेड पड़ा हुआ है जो मैंने बताया कि मैं घर में घी कैसे निकालती हूँ, तो उसको देख के आप भी घर में घी निकाल सकते हैं मलाई से। वो घी आप बच्चों को दीजिए और जो बच्चों का वजन बढ़ने में काफी हेल्प करता है। ये थे दस सुपर फूड जो बच्चे का वजन बढ़ने में काफी हेल्प करते हैं। आप एक बात और याद रखिए कि अगर आपका बच्चा आठ महीने का है, नौ महीने का है या दस महीने का है, तो आप ये बात ध्यान रखिए कि बच्चे को सिर्फ दूध पर ना रखिए ना रखें। बच्चे का एक प्रॉपर डाइट होना चाहिए इतने, क्योंकि छह महीने जब हम बच्चे को छह महीने तक ब्रेस्ट फीडिंग कराते हैं तब तक क्या है कि जो बच्चे जो माँ के पेट से बच्चा आता है तो उसमें आयरन, मैग्नीशियम और सब कुछ होता है, फॉस्फोरस, जो भी उसके शरीर को ज़रूरत होती है, मिनरल्स की ज़रूरत होती है, वो उसके शरीर में ऑलरेडी होता है, क्योंकि वो गर्भ से निकला हुआ है, इसलिए वहाँ पे उसको सब कुछ ऑलरेडी मिलता रहा है। लेकिन क्या होता है कि जब बच्चा पाँच महीने का होता है, छः महीने का, चार महीने का होता है, तब तक जो उसके शरीर में जो आयरन होता है, जो मैग्नीशियम होता है और जो भी चीज़ें होती हैं, फॉस्फोरस होता है, जो भी बच्चों के अंदर जो विटामिन होते हैं वो कम होने लगते हैं। तो सिक्स मंथ तक आप बच्चे को ब्रेस्ट फीडिंग कराइए और उसके बाद बच्चे की प्रॉपर बच्चे को डाइट दीजिए ताकि बच्चे का वजन बढ़े, मेंटल ग्रोथ अच्छी हो और मेंटल डेवलपमेंट हो। क्योंकि क्या होता है कि जब हम बच्चे को लगातार दूध देते जा रहे हैं, उसको कैल्शियम तो मिल रहा है, लेकिन क्या होता है कि जब बच्चे के शरीर में कैल्शियम ज़्यादा हो जाता है तो वो आयरन को एब्जॉर्ब करने लगता है और बच्चे के शरीर में आयरन की कमी होने लगती है। तभी आपने देखा होगा जो बच्चे सिर्फ मिल्क पर रहते हैं उनके अंदर आयरन की बहुत ज़्यादा कमी होती है। फिर डॉक्टर उनको आयरन के सप्लीमेंट देते हैं या फिर उनको बॉटल्स वगैरह चढ़ाते हैं, मतलब उनके लिए कुछ ऐसा होता है। मैंने एक दो बच्चों को ऐसा देखा है। तो आप कैल्शियम बच्चों के शरीर में इतना ज़्यादा ना डालें कि वो आयरन को एब्जॉर्ब करने लगे। तो आप एक बैलेंस रखिए, बच्चे की एक डाइट प्रॉपर होनी चाहिए जिससे बच्चे के शरीर में आयरन की कमी ना हो, विटामिन्स मिनरल्स की कमी ना हो और जिससे बच्चे का वजन भी बढ़े, बच्चा हेल्दी हो, एक्टिव हो, तो आपको भी अच्छा लगेगा और आपको भी खुशी होगी बच्चे का जब वजन बढ़ता है। तो ये वीडियो आपके लिए इंफॉर्मेटिव रहा हो, आपको पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक जरूर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना पेरेंटिंग वीडियोस के लिए।
I hope.
इस चैनल पर और भी कई सारे फूड से रिलेटेड वीडियोस पड़े हुए हैं, उन्हें आप देखिए। अगर आपको अच्छा लगे तो वो भी वीडियो जरूर शेयर कीजिए। अगर आपके फैमिली फ्रेंड में जिनके छोटे छोटे बच्चे हैं उन्हें ये वीडियो जरूर शेयर कीजिए ताकि उनकी हेल्प हो सके। अब मिलते हैं एक और नई हेल्पफुल वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।